So hello my beautiful souls, welcome to my channel People Tarot. So guys, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे हो और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ। आपकी लाइफ में Aapka Bhagya क्या लेकर आने वाला है। Okay, what is written in your destiny. So क्या होने वाला है गाइज आने वाले टाइम में आपकी लाइफ में। ओके, सो आपके सामने आपको ऑप्शंस दिख रही होंगी। फर्स्ट कार्ड है गाइस काली माँ का एंड आपकी और राशि दिख ही रही होगी आपकी। Okay, Aries, Leo, Sag, Gemini, Libra, Aquarius अगर आपकी राशि है, sun, moon, rising and north node में। ओके, सो आपको फर्स्ट पाइल चूज करनी है, पिक करनी है। ओके, सो अगर आप सेकंड पाइल को पिक करना चाहते हो, टाइम स्टैम्प डिस्क्रिप्शन में होंगी। ओके, सो ग्रीन तारा माँ आप पिक कर सकते हो कार्ड को। एंड अगर आपकी राशि है Taurus, Virgo, Capricorn and Cancer, Scorpio, Pisces, तो आप सेकंड पाइल को पिक कर सकते हो। ओके एंड गाइज मैं आपको ऑप्शंस पास में से दिखा देती हूँ। ओके, सो आपके सामने फर्स्ट पाइल है काली माँ। ओके एंड सेकंड माँ, सेकंड है गाइज ग्रीन तारा माँ। ओके, सो आप कोई भी पिक कर सकते हो पाइल को। आप, आपने मुझे कहा था कि आप पास में दिखा, पास में से दिखाना मैम, ठीक है। सो इसलिए मैं आपको दिखा रही हूँ पास में से ही पाइल्स। ओके, सो आपको चूज करना है, डिस्क्रिप्शन में है टाइम स्टैम्प्स। एंड गाइस अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो आप वहाँ फॉलो कर सकते हो मुझे। एंड ऑल्सो अगर आपको पर्सनल एंड पेड रीडिंग्स चाहिए तो वो भी आप ले सकते हो। ओके, मैं आपको वहाँ पे आप डीएम कर देना, मैं आपको वहाँ पे डिटेल्स दे दूँगी जो भी है, ठीक है। आपको कितने में मिलेगा one question. Okay, so guys देख लेते हैं फर्स्ट पाइल के लिए क्या आता है, आपकी लाइफ में क्या आने वाला है, Aapka Bhagya क्या लेकर आने वाला है आपकी लाइफ में। ओके सो गाइज अगर आपकी राशि है Aries, Leo, Sag, Gemini, Libra, Aquarius, तो गाइज आपके लिए है फर्स्ट पाइल। एंड अगर आपने काली माँ के कार्ड को पिक किया था गाइज, तो आपके लिए मैसेज है facing fear, major spiritual changes, changes are unfolding and this is your chance to soar. So guys आपको कहा जा रहा है आपकी लाइफ में मेजर स्पिरिचुअल चेंजेस आ रहे हैं। ओके, सो ये आपका चांस है आपकी लाइफ में ओके आगे बढ़ने का एंड ऑल्सो अपनी लाइफ में कुछ कर दिखाने का। ओके, आपकी लाइफ में जो आने वाला टाइम है गाइस, आपकी लाइफ में मेजर स्पिरिचुअल चेंजेस आने वाले हैं इस टाइम में, ठीक है। सो काली माँ आपको यही बताना चाहती हैं। ओके, सो गाइस देख लेते हैं आपकी लाइफ में आने वाले टाइम में क्या होने वाला है। सो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग गाइस। आज हम यहाँ से देखेंगे इस डेक से।
सो, ये डेक आज विश्राम कर रहा है, ठीक है, रेस्ट कर रहा है। इस डेक को मैंने रेस्ट पे रख दिया है। सो, आज हम इस डेक से देखेंगे गाइस आपके लिए क्या होने वाला है आने वाले टाइम में, आपके फ्यूचर में क्या होने वाला है। मून कार्ड है आपके लिए first, okay, and also second one, आने वाले टाइम में आपकी लाइफ में Aapka Bhagya क्या लेकर आने वाला है। ओके, सन कार्ड दिखा है तो ऑफ कोर्स कुछ अच्छा ही होगा। एंड सन एंड मून दोनों ही आए हैं, दिख गए मतलब मुझे, ठीक है। सो ऑफ कोर्स कुछ हैप्पीनेस आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही है। आपके डिवाइन काउंटर पार्ट भी आप अट्रैक्ट करते हुए दिख रहे हो। ओके, हैंगमैन। सो आपकी लाइफ में क्या हो सकता है आने वाले टाइम में आपके साथ। Son of swords means knight of swords, ten of cups. Guys मैंने कहा आपकी लाइफ में खुशियां आते हुए दिख रही हैं, so of course ten of cups भी आपके लिए आ चुका है। Wow, seven of wands. Okay, wands के कार्ड्स आए हैं दो, सो फायर साइन के हो सकते हो आप लोग। Death, okay okay. So guys nine of wands है यहाँ पे। Wow, bottom of the deck is ten of pen, nine of pentacles and high priestess. Okay, five of swords. Wow, and यहाँ से गाइस हर्मिट कार्ड है यहाँ पे and devil. Okay, and middle energies क्या है guys? Hermit and devil. Okay, so wow, ten of pentacles. मैं गाइस पहले इसको टेन ऑफ पेंटिकल्स ही बोलने वाली थी एंड टेन ऑफ पेंटिकल्स आ भी चुका है आपके लिए। सो टेन ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पे and nine of pentacles bottom से आई है आपकी एनर्जीज। ओके, सो गाइज आपको कहा जा रहा है आपकी लाइफ में आने वाले टाइम में बहुत सारी हैप्पीनेस आप अट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है। Aapka Bhagya यही लेकर आ रहा है आपके लिए कि आप बहुत सारी खुशियां अट्रैक्ट करते हुए दिख रहे हो अपनी लाइफ में। ट्रांसफॉर्मेशन चल रही है गाइज आपकी लाइफ में, चेंज आता हुआ दिख रहा है। ओके, चेंज आप चाह भी रहे हो अपनी लाइफ में। अगर किसी सिचुएशन में आप स्टक थे तो उस सिचुएशन में आपकी लाइफ में चेंज भी आ सकता है, ठीक है। सो ये कोई मेजर स्पिरिचुअल चेंज भी हो सकता है, जैसे आपको मैंने बताया, ठीक है, इस कार्ड के थ्रू। सो कोई मेजर स्पिरिचुअल चेंज आ रहा है आपकी लाइफ में। Okay, and nine of wands आपकी लाइफ में आप फुल स्ट्रेंथ के साथ खड़े हो। Okay guys, and of course आपकी लाइफ में आपको खड़े भी रहना चाहिए, हर एक सिचुएशन से लड़ना चाहिए। सेवन ऑफ वॉन्ड्स आपको हर एक सिचुएशन से लड़ने के लिए बोला जा रहा है। पैशन अपने आप के अंदर इग्नाइटेड रखना है, ठीक है। अगर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो उसके लिए आपको हार नहीं माननी है, लड़ना है। आगे सिचुएशन आपके हाथ में ही आने वाली है, ठीक है। So of course ace of wands भी है, पैशनेट रहने के लिए भी बोला जा रहा है आपको, ठीक है।
न्यू बिगनिंग्स आते हुए दिख रही हैं आपकी लाइफ में, new beginnings, okay. And ten of cups है, घर में खुशियाँ आते हुए दिख रही हैं। अगर आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हो गाइस, उस पर्सन के साथ भी आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आते हुए दिख रही है, ठीक है। अबंडेंस दिख रही है आपकी लाइफ में आते हुए। नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया है यहाँ पे। सो ऑफ कोर्स आपको कहा जा रहा है कि आप अपनी लाइफ में पेंटिकली वाइज अपनी मनी के ऊपर वर्क कर रहे हो, ओके। एंड ऑल्सो आप सिंगल हो सकते हो गाइस, अगर आपको ट्रेडिशनल डेक में पता हो पेंटिकल्स, नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड, ओके, आप सिंगल हो सकते हो, ठीक है। आपकी लाइफ में कोई नहीं है तो ऑफ कोर्स आप अपनी लाइफ में इंडिपेंडेंट हो, आपको मनी वाइज कोई कमी नहीं है, ठीक है, दिख रही है यहाँ पे। अगर कोई सिचुएशन में चेंज आ रहा है तो उसको आने दीजिए, go with the flow situation को एक्सेप्ट करिए, ओके, आपको ये बोला जा रहा है। एंड ऑफ कोर्स आपको कहा जा रहा है आपकी लाइफ में बहुत तेज़ी से कोई पर्सन आ रहे हैं, ठीक है, या कोई सिचुएशन आ रही है आपकी लाइफ में जो आपकी लाइफ में आनी चाहिए भी, ठीक है, because change आपको चाहिए भी, ठीक है, हैंग सिचुएशन से निकलने के लिए, ठीक है। एंड ऑल्सो आपकी अवेकनिंग होते हुए भी दिख रही है आपकी लाइफ में, अवेकनिंग चल रही है आपकी, ओके, अवेकनिंग होनी भी चाहिए आपको। ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू आप तभी जा रहे हो क्योंकि आपकी अवेकनिंग चाहिए यूनिवर्स की तरफ से होनी, ठीक है। एंड यहाँ पे मून कार्ड है, ऑफ कोर्स यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपकी लाइफ में कुछ चीज़ें हिडन हैं, वो आपके सामने आ सकती हैं, ठीक है। Aapka Bhagya यही लेकर आ रहे हैं आपकी लाइफ में, जो चीज़ें आपसे हिडन थी वही सिचुएशन आपकी लाइफ में आ रही है, मतलब वो चीज़ें जो वो बातें आपके सामने आने वाली है, ओके। एंड अगर कोई पर्सन आपसे कुछ छिपा रहा है वो भी आपके सामने आ जाएगा गाइज, ओके। एंड ट्रांसफॉर्मेशन दिख रही होते हुए स्ट्रकनेस से बाहर निकल रहे हो अपनी लाइफ में, पैशनेट होने के लिए बोला जा रहा है, पैशनेट हो भी किसी सिचुएशन में, या कोई एग्ज़ाम है, लव है, ठीक है, सभी चीज़ों के लिए। एंड आपको कहा जा रहा है ऐसे ही पैशन इग्नाइट रखना है। यहाँ से भी एस ऑफ वॉन्ड्स ही दिख रहा है एक तरह से, ठीक है। सिक्स वॉन्ड्स साइड पे हैं, सो अगर सिक्स वॉन्ड्स देखें तो आपको आगे आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा मतलब आप जीत हासिल करते हुए दिख रहे हो, ठीक है, अपनी लाइफ में फेमस होते हुए दिख रहे हो, ठीक है। शादी भी दिख रही है गाइज, अगर आप मैरिज के लिए बहुत ज़्यादा लाइक टेंशन लेकर बैठे हो, ठीक है, आपको लग रहा है आपकी लाइफ में कब चेंज आएगा, कब आपकी शादी होगी गाइज, तो ऑफ कोर्स कुछ लोगों की हो रही है शादी, कुछ लोगों की नहीं हो रही है। सो गाइज ये रीडिंग जनरल रीडिंग है, so keep an open mind. अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो वहाँ पे डीएम कर सकते हो, पर्सनल रीडिंग ले सकते हो ओके अपने लिए। सो ऑफ कोर्स ली है अंजना कश्यप ने भी अभी, ठीक है, अंशाहू, ठीक है, सॉरी अंजना कश्यप, ठीक है, सो उन्होंने भी रीडिंग ली है अपने लिए एंड uh, बहुत लोगों ने ले ली है रीडिंग। सो ऑफ कोर्स यहाँ से आपके लिए और देख लेते हैं क्या मैसेजेस आपके लिए आ रहे हैं, ठीक है, आपकी लाइफ में क्या होने वाला है, Aapka Bhagya आपकी लाइफ में क्या लेने लेकर आने वाला है आने वाले टाइम में।
वैनिटी गाइस सेलिब्रेशन होता हुआ दिख रहा है। ओके, यहाँ पे कोई पर्सन आपको, ओल्ड एज पर्सन आपको बहुत सारी चीज़ें समझाते हुए दिख रहे हैं। ओके, आप सेलिब्रेशन कर रहे हो या कहीं वर्क ऑफिस या कहीं पे भी आपको कोई समझा सकता है, गॉड के रूप में आपके सामने आ सकता है, ठीक है। आप कुछ चीज़ें समझाकर आपकी लाइफ से जा सकता है जो कि आपकी बहुत हेल्प करने वाली हैं आने वाले टाइम में। Okay, quest, okay so guys पहले कार्ड्स निकाल लेती हूँ। ओके, पहले मैं फिर मैं बताऊंगी। Completion, expansion, okay, vanity, quest, completion and expansion. So perfection and last one is so growth. So guys growth आते हुए दिख रही है। मैंने आपको पहले बताया कि आपकी लाइफ में आप इंडिपेंडेंट होते हुए दिख रहे हो। अगर आप इंडिपेंडेंट थे तो ऑफ कोर्स होते हुए दिख भी रहे हो, ठीक है। एंड और भी आपकी लाइफ में मनी आप अबंडेंस क्रिएट करते हुए दिख रहे हो आने वाले टाइम में। एंड कुछ चीज़ें आपकी लाइफ से कंप्लीट होते हुए दिख रही हैं। कोई लव्ड वंस अगर आपकी लाइफ से चले गए थे तो गाइज आपको कहा जा रहा है वो आपको ब्लेसिंग्स देते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। एंड Aapka Bhagya गाइज, Aapka Bhagya क्या लेकर आने वाला है, वो पॉजिटिव वे में ही लेकर आने वाला है। ओके, एंड क्वेस्ट आपकी लाइफ में, अगर आपकी लाइफ में आपकी विश है, आप यूनिवर्स से जो मांग रहे हो, ठीक है, आपको चाहिए कि ये जो सोखा पड़ा हुआ है उसको ग्रीन ग्रीन, ठीक है, लाइक आपकी लाइफ में न्यू, आप न्यू बिगनिंग्स चाहते हो अपनी लाइफ में, ठीक है, पुरानी ओल्ड चीज़ों को ख़त्म करके न्यू बिगनिंग्स चाहते हो, तो वही होने वाले हैं आने वाले टाइम में आपकी लाइफ में। ओके, एंड एक्सपेंशन दिख रही है गाइज आपकी लाइफ में, बढ़ते हुए चीज़ें दिख रही हैं आपकी लाइफ में, ठीक है। एक्सपेंशन, विजडम आते हुए दिख रही है आपकी लाइफ में। आप अगर अभी तक विजडम नहीं थी आपके पास, ठीक है, वो नॉलेज नहीं थी, वो विजडम नहीं थी, तो गाइज Aapka Bhagya आपके लिए विजडम लाता हुआ दिख रहा है आने वाले टाइम में। मदर अर्थ गाया भी आपकी हेल्प कर रही है गाइज इस सिचुएशन में, एंड आप मदर अर्थ गाया की हेल्प भी ले सकते हो। ओके, एंड परफेक्शन के पीछे गाइस ये भी मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि परफेक्शन के पीछे इतना मत भागो, कोई भी परफेक्ट नहीं है आजकल, ठीक है। सो ऑफ कोर्स जितनी आपके अंदर खूबियां हैं उसका इस्तेमाल करो, स्किल्स अपनी यूज़ करो, सो that आपकी लाइफ में आने वाले टाइम में सब कुछ आपको वो मिले जो आप चाहते हो। ग्रोथ आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही है। ओके, सो गाइज आपको अपनी परफेक्शन के पीछे नहीं भागना है। ओके, किसी सिचुएशन में विजडम के पीछे भागिए। ओके, विजडम आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही है। आप अपनी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें सीखने वाले हो आने वाले टाइम में। लर्निंग, आपके लिए लर्निंग सीज़न चल रहा है। ओके, आपको लर्न करने के लिए भी कहा जा रहा है एंड आपको ग्रोथ करने की ज़रूरत है। ओके, अपनी लाइफ में ग्रोथ चाहिए आपको। सो ऑफ कोर्स ग्रोथ के ऊपर फोकस करिए, ग्रोथ आपके लिए इम्पोर्टेंट है इस टाइम पे, ठीक है। सो गाइज और देख लेते हैं आपके लिए क्या आ रहा है आपकी लाइफ में।
सो गाइज और क्या आ रहा है आपकी लाइफ में? All tied up, okay, contract. So guys reading को लाइक ज़रूर कर देना अगर आपको पसंद आ रही हो रीडिंग। ओके, डिसीट, ओके, कंप्लीशन के ऊपर ही डिसीट आया है आपके लिए। सो एनवे, ओ my God, क्या हो गया गाइस आपकी लाइफ में? ऐसा क्या चल रहा है जो envy, deceit, contract, all tied up, angel of balance. Okay, so women holding a heart. Okay guys, bottom of the deck angel of love. So guys मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में आपको अभी अभी किसी ने धोखा दिया है, किसी लव सिचुएशन में आप हो, ठीक है। एंजल ऑफ लव आपका साथ देते हुए दिख रही है, ठीक है। आपको प्यार में अगर धोखा मिला है कहीं पे, आपको एनवे फील हो रहा है लाइक, ठीक है, एंड डिसीट फील हो रहा है आपको, या तो गाइस आपको किसी मनी वाइज लॉस फील हुआ है अभी अभी इस टाइम पे, एंड आपको कहा जा रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट आपका ऐसे ही लिखवा कर लेकर आए हो आप यूनिवर्स की तरफ से ही, ओके। आपकी यहाँ पे कोई गलती नहीं, आपने कुछ नहीं किया इस सिचुएशन में, आपकी मिस्टेक नहीं है, आपकी डेस्टिनी में ही ये सब चीज़ें लिखी हुई थी, ठीक है। सब कुछ बंधा हुआ है आपको कहा जा रहा है, ठीक है। आपकी लाइफ में जो भी हो रहा है वो ऊपर वाले ने जो लिखा है वही हो रहा है, ठीक है। उसको अपने ऊपर दोष मत लगाओ, अपने आप को गिल्ट फील मत करना, ठीक है। And women holding a heart card आया है यहाँ पे, तो आपको कहा जा रहा है आपकी लाइफ में कोई पर्सन आ सकते हैं जो आपको बहुत ज़्यादा प्यार करने वाले होंगे, ओके। एंड वो पर्सन आपको ही अपना पर्सन मानेंगे, लाइक उनके पास जो उनका दिल है वो आपको ही देने वाले हैं एंड आप भी उनको ही देना, ठीक है। सो एंजल ऑफ बैलेंस भी आपको कहा, आपको बताया जा रहा है कि एंजल ऑफ बैलेंस आपके साथ है, आपको अपनी एनर्जीज को बैलेंस करने के लिए भी बोला जा रहा है गाइज यहाँ पे। लाइक अगर आपकी ये एनर्जीज मतलब ये ना यंग एनर्जीज होती हैं हमारे अंदर, ठीक है, दो एनर्जीज होती हैं, मैस्कुलाइन एंड फेमिनाइन एनर्जीज, ठीक है। अगर आपकी यन एनर्जीज मतलब फेमिनाइन एनर्जीज है आपकी इफेक्ट है, ठीक है, लाइक आपके इमोशंस आपको इससे कंट्रोल नहीं हो पाते, आप बहुत ज़्यादा रोते हो, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो, बहुत ज़्यादा आप हर्ट हो जाते हो, ठीक है। सो उस सिचुएशन से आपको बाहर निकलना चाहिए। आपको अपनी लाइफ में नॉर्मल सिचुएशन में रहने के लिए आपको अपने आप की हीलिंग करनी होगी, ओके। सब कुछ आपके कॉन्ट्रैक्ट में आप लिखवा कर लाए हो, बट आपको अभी अभी किसी ना किसी ने धोखा दिया है, सो उसकी वजह से आपको अच्छा फील नहीं हो रहा है, तो गाइस आपको जस्टिस मिलने वाला है, ठीक है। Aapka Bhagya ये लेकर आ रहा है आपकी लाइफ में, आपको उन सिचुएशंस में जस्टिस मिलने वाला है। अगर आपको किसी ने धोखा दिया उस पर्सन के साथ भी जस्टिस होगा, लाइक आपके साथ जस्टिस होगा एंड वो पर्सन्स के साथ भी वही सिचुएशंस दोहराई जाएंगी, सो that उसको फील हो कि उसने आपको धोखा दिया है, ओके।
सो गाइस आपको एंजल ऑफ बैलेंस बैलेंस करने के लिए बोल रही है, ओके। आपको बैलेंस करने के लिए बोला जा रहा है, अपनी लाइफ में बैलेंस लेकर आइए। हर एक सिचुएशन में आपको अगर स्पिरिचुअल लाइफ आपकी है तो ऑफ कोर्स आपको प्रैक्टिकल लाइफ के ऊपर भी फोकस करना पड़ेगा, ओके। एंड अगर आप अपनी ज़्यादा ही स्पिरिचुअल हो रहे हो और आपकी जो प्रैक्टिकल लाइफ है, लाइक आपकी पर्सनल लाइफ है, उसके आप अंदर जा ही नहीं रहे हो, ठीक है, वो हर टाइम भगवान का नाम जप रहे हो बैठकर कहीं पे, ठीक है, मंदिर में या कुछ भी, वो भी सही नहीं है गाइस, ठीक है। यस, भगवान का नाम जपना चाहिए, बट जो हम इस धरती पे करने आए हैं, अपने कर्मों को ख़त्म करने आए हैं, ठीक है, हमारे जो भी कर्म हैं उनको करना हमारा फ़र्ज है, ठीक है। सो वो सब चीज़ें भी हमें करनी चाहिए। भागवत गीता में भी यही बोला गया है कि हमें जो अपना कर्म है, जब कृष्ण जी अर्जुन को समझाते हैं कि हमें अपने कर्म करने चाहिए, तो वही गाइस आपको भी उससे सीख लेनी चाहिए, लर्न करना चाहिए लेसन, ओके, कि यस आपको भी अपनी लाइफ में कर्मों के ऊपर भी फोकस करना है, ओके। ये नहीं कि आपको भगवान की भक्ति में ही सारा दिन लगे रहना है। यस, भगवान का नाम भी जपो, जपो और काम भी करो, ठीक है। टाइम रख लो कि यस एक घंटा या दो घंटा, ठीक है, आपको अपनी लाइफ में भगवान का नाम जपना है, ठीक है। सो ऐसे लाइफ चलती है गाइस, ऐसा नहीं कि आप सोचिए आप, आप पैसे के बिना रह सकते हो या नहीं, ठीक है। सो आपको पैसे कमाने के लिए काम तो करना ही पड़ेगा। सो कर्म करिए गाइस अपनी लाइफ में, ठीक है, ये भी कहा जा रहा है आपको। सो अगर कोई आपको धोखा देगा तो गाइस आपको उससे जस्टिस मिलेगा ज़रूर, ठीक है। जस्टिस आपके सामने आएगा, ठीक है। आपको यूनिवर्स खुद जस्टिस देगी अगर आपने कुछ गलत नहीं किया है उस पर्सन का। So passion ignited, ace of wands का कार्ड है ये। सो, आपकी लाइफ में पैशन आ रहा है, आपकी लाइफ में, ठीक है, आपको कहा जा रहा है आपकी लाइफ में पैशन इग्नाइट हो रहा है, लाइक आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स आ रही हैं आपकी लाइफ में, आप बहुत ज़्यादा पैशनेट होकर हर एक काम को करना स्टार्ट कर दोगे, ठीक है, आने वाले टाइम में। स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ आपकी लाइफ में। सो गाइज आपको कहा जा रहा है अपने आप को स्पिरिचुअली भी स्ट्रेंथन करिए कि अगर आप बिल्कुल ही प्रैक्टिकल लाइफ में अपनी पर्सनल लाइफ पे ही फोकस कर रहे हो तो आपको कहा जा रहा है अपनी स्पिरिचुअल लाइफ पे भी फोकस करना स्टार्ट करिए, ओके। आपकी लाइफ अगर आप, क्योंकि आपकी लाइफ में स्पिरिचुअल चेंजेस भी आ रहे हैं गाइज, ओके, सो वो आपको हिट कर सकते हैं। सो ऑफ कोर्स आपको कहा जा रहा है अपनी लाइफ में स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ बना के रखिए, अपनी पर्सनल लाइफ के ऊपर भी फोकस करिए एंड बैलेंस बना के रखिए। सी this again वही कार्ड आया है आपके लिए, बैलेंस बनाने के लिए कहा जा रहा है angel of balance and balance. See this, आपके सामने कार्ड्स आ रहे हैं, मैंने आपके सामने शफल किए हैं, सो मैसेज बार बार वही आ रहे हैं। आपको अपने लाइफ में बैलेंस बनाना है, घर और अपने कामों को, अपनी लाइफ के कामों को, अपने work and career and also अपनी स्पिरिचुअल लाइफ को, दोनों को ही महत्व देना है, ओके। आपको सो बैलेंस बना के चलना पड़ेगा आपको। वाओ, ऑसम गाइस, आपकी लाइफ में प्यार आ रहा है, न्यू बिगनिंग्स आ रही हैं, दो एसिस के कार्ड्स आ चुके हैं। एंड अगेन आप एक और चीज़ देख पा रहे हो, one one and eleven, eleven eleven बन चुका है गाइज यहाँ पे। So eleven eleven twin flame journey का भी पार्ट होता है। एंड ऑल्सो आपकी मैनिफेस्टेशंस, ओके, आप जो भी करते हो मैनिफेस्टेशंस, ओके, सो उन सिचुएशंस के बारे में भी बताता है। सो आप जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हो वो भी Aapka Bhagya आपकी लाइफ में लेकर आता हुआ दिख रहा है। So positive movement forward. So guys आपकी लाइफ में आगे मूवमेंट हो रही है, पॉजिटिव मूवमेंट आने वाली है आपकी लाइफ में, ठीक है। ऑफ कोर्स मैंने कहा कि पॉजिटिव वे में ही रीडिंग जो जा रही है, ठीक है। जो भी सिचुएशन आपकी लाइफ में हो चुकी थी वो सिचुएशन से आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो, ओके। आपकी लाइफ में एसिलरेटेड मोशंस, कोई सिचुएशन बहुत ही फास्ट वे में आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही हैं। एंड आपको कहा जा रहा है कि बैलेंस बनाना है आपको अपनी लाइफ में एंड स्पिरिचुअली अपने आप को स्ट्रेंथन करना है, पैशन अपने आप के अंदर बनाकर रखना है, लव अपनी लाइफ में आपकी लाइफ में आ रहा है, ओके। कोई न्यू पर्सन एंटर हो सकते हैं एंड ऑल्सो अपनी लाइफ में, आपकी लाइफ में कोई, आप अगर कोई रिलेशनशिप में हो तो गाइस वो रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा प्यार आने वाला है, बहुत ज़्यादा सेक्सुअली अट्रैक्शन बढ़ने वाली है, okay. And again see this bottom of the deck is partnership and alliance. So guys आप लॉन्ग डिस्टेंस से हो सकते हो, आपके जो भी पर्सन हैं डिफरेंट कास्ट रिलीजन दिख रहा है। आपका favourite colour yellow, green, blue, purple and orange हो सकता है, ओके। एंड आप दोनों के कलर शेड लाइक एक थोड़ा सांवले हो सकते हो, एक थोड़ा सा गोरा हो सकता है, ठीक है, ये भी हो सकता है। थ्री नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, इलेवन इलेवन एंड इलेवन आपका लाइफ पाथ नंबर भी हो सकता है, ओके। एट एट नंबर, यहाँ पे दो एट नंबर्स आए हैं, so of course eight eight number आपकी लाइफ में अबंडेंस लाते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। Nine number also important for you, September month, August month, November month, January month and also guys February month, ये मंथ्स भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सो गाइज अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल आइकन को दबा देना गाइज। एंड गाइज यहाँ पे ये लाइट गई हुई है, ठीक है। सो ऑफ कोर्स आज थोड़ा सा आपको क्लैरिटी में थोड़ा सा फ़र्क लग रहा होगा, ओके, बिकॉज थोड़ा रिंग लाइट नहीं चल रही है, ओके गाइज। एंड अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल आइकन को दबा लेना गाइज। एंड अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो वहाँ पे फॉलो कर सकते हो गाइज। एंड अगर आपको पर्सनल रीडिंग्स चाहिए तो आप पर्सनल एंड पेड रीडिंग्स चाहिए तो आपको मैं डिटेल्स आप डीएम कर देना वहाँ पे कि आपको पेड रीडिंग चाहिए तो आपको मैं चार्जेस बता दूँगी। एंड वहाँ से मैं आपको, अगर आपके पास इंस्टाग्राम नहीं है तो आप कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है, मैं वहाँ से आपको अपना नंबर दे दूँगी सीधा, आप वहाँ से सीधा आप मैसेज करना, ठीक है। कॉल अलाउड नहीं है, सो मैसेज करना है आपको सिर्फ, आपको मैं डिटेल्स दे दूँगी, ठीक है। सो गाइस अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, राधे राधे, बाय, अल्हम्दुलिल्लाह, bye.
So hello my beautiful souls, welcome to my channel People Tarot. So guys कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे हो और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे।
सो गाइस आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ। Aapke Bhagya Aapko Kaha लेकर जाने वाला है। ओके, Aapka Bhagya क्या लेकर आ रहा है आपकी लाइफ में। ओके, सो आपके सामने आपकी राशि है गाइस। अगर आपकी राशि टॉरस होगा, कैप्रिकॉन, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस है तो गाइस आपके लिए सेकंड पाइल है। ओके, आपने चूज की होगी। सो गाइस देख लेते हैं Aapka Bhagya आपकी लाइफ में क्या लेकर आने वाले है, आपकी डेस्टिनी मतलब आने वाले टाइम में आपकी लाइफ में क्या होने वाला है। ओके, सो ग्रीन तारा माँ guys, supreme protection, you are protector, cords are being cut, move beyond limited trust, so limitation trust. So guys आपको कहा जा रहा है आप प्रोटेक्टेड हो, कॉर्ड्स कट की जा रही हैं ओके आपके लिए। अगर कोई नेगेटिव पीपल्स हैं आपकी लाइफ में तो उनके आ, साथ आपकी कॉर्ड्स कट करवाई जा रही हैं एंड आपको कहा जा रहा है मूव करिए अपने लिमिटेशन से भी आगे। ओके, एंड ट्रस्ट रखिए कि यस जो भी हो रहा है सही हो रहा है एंड जो होगा आने वाले टाइम में वो सही होगा, आपके लिए राइट होगा। ओके, सो ग्रीन तारा माँ आपको प्रोटेक्शन दे रही हैं, आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड भी की जा रही है। ओके, सो गाइस देख लेते हैं यहाँ से आपके लिए क्या आता है। सो, यहाँ से गाइस आपके लिए क्या आ रहा है। ओके, सो गाइस दो कार्ड्स आए हैं आपके लिए। First one is eight of wands and second one is guys mother of cups. So ये होता है लाइक आपकी queen of cups. Okay, hierophant, wow, hierophant बहुत देर के बाद रीडिंग में आया कभी, ठीक है। सो, इसलिए मैंने कहा इस डेक से daughter of swords, so page of swords. Okay, दो कार्ड्स आए आपके लिए, two of wands and the wheel of fortune. Wow, hierophant and wheel of fortune, big big cards. Five of cups and last one is four of cups. Wow, five and four दोनों ही साथ में ही आ चुके हैं। So bottom of the deck is eight of eight of swords. Okay, so middle energies क्या है गाइस आपके रिश्ते लाइफ में जो आने वाला है, ठीक है। Eight of, oh wow, eight of swords and eight of cups. Okay, यहाँ से एस ऑफ पेंटिकल्स है, व्हील ऑफ फॉर्चून का माइनर अरकाना, सॉरी सन का माइनर अरकाना। सो मैजिशियन है यहाँ पे, नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स है यहाँ पे। Okay, eight of swords, nine of swords. Okay, सो गाइस, क्या होने वाला है आपकी लाइफ में, क्या आने वाला है आने वाले टाइम में आपकी लाइफ में, क्या हो सकता है आपकी लाइफ में, भाग्य आपका क्या लेकर आने वाला है आपकी लाइफ में। सो, यहाँ भी गाइस आपकी लाइफ में एक चीज़ मुझे दिख रही है, सैडनेस। ओके, आपकी लाइफ में आप अभी जो अभी टाइम चल रहा है आप बहुत सैड फील कर रहे हो, अकेला फील कर रहे हो एंड आपको ऑफर्स दी जा रही हैं लोगों की तरफ से, बट आप उन ऑफर्स को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हो। ओके, एंड यहाँ पे गाइस फोर ऑफ कप्स है। लाइक आपकी सिचुएशन ये है कि जैसे यहाँ पे गाइस ये दिख रहा है कि जैसे चूहा है, ठीक है, वो कप्स के ऊपर है, बट रैट गाइस चीज़ ढूंढ रहा है कुछ खाने को, ठीक है, बट वो वो चीज़ें उसके पास है बट वो उसको देख नहीं पा रहा है, उसके ऊपर खड़ा है वो, ठीक है। सो आपके सामने बहुत सारी ऑफर्स आ रही होंगी बट आप नहीं देख पा रहे उनको, ठीक है। एट ऑफ स्वॉर्ड्स है यहाँ पे। ऑफ कोर्स गाइस मुझे ऐसा लग रहा है कि एट ऑफ स्वॉर्ड्स लाइक आप कहीं पे स्ट्रक हो, स्ट्रक सिचुएशन दिख रही है आपकी लाइफ में। Okay, and eight of cups है, मूव ऑन का कार्ड दिख रहा है यहाँ पे। मूव ऑन करने के लिए भी कहा जा रहा है आपको, आपके अंदर से मतलब आपकी इनर जो वॉइस है वो आपको कह रही है कि मूव ऑन करो, जो भी सिचुएशन आपकी लाइफ में आई है उससे मूव ऑन करना सीखो। ओके, हायरोफेंट है यहाँ पे, ऑफ कोर्स मैरिज दिखा रहा है, गवर्नमेंट जॉब, टीचिंग की फील्ड में आप जा सकते हो, ओके, या आप टीचर हो सकते हो या ट्राई कर रहे हो टीचिंग के लिए। या गाइज ये है कि हायरोफेंट आपकी लाइफ में गवर्नमेंट जॉब के लिए आप ट्राई कर रहे हो बहुत टाइम से, ठीक है, आपकी नहीं लग रही है, आप एग्ज़ाम देते हो बट फेल हो जाते हो, बट गाइज अभी इस टाइम ये आपके लिए आ रहा है कि Aapka Bhagya इसलिए चेंज हो रहा है। व्हील ऑफ फॉर्चून है यहाँ पे, आपकी लक चेंज होने वाला है, ठीक है। कुछ लोगों की जुपिटर की महादशा भी चल रही होगी, सो उनके लिए इंपॉर्टेंट मैसेज है गाइस, आपका लक चेंज होने वाला है, मनी के सोर्सेस खुद ही स्टार्ट हो जाएंगे, ओके, मतलब आपके सामने आने, आप वहाँ से मनी अर्न करना स्टार्ट कर दोगे, चाहे कम पैसा हो बट यस अर्न करना आप स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। एंड टू ऑफ वॉन्ड्स है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे गाइस ये दिख रहा है कि आप वेटिंग पीरियड दिख रहा है, वेट करते हुए दिख रहे हो यहाँ पे आप किस सिचुएशन के लिए। वेट करना आपके लिए, आपको कहा जाए कि अगर आप वेट कर रहे हो, आपके अंदर अगर पेशेंस नहीं है तो गाइस आपको सैड होना पड़ सकता है। अगर आप में पेशेंस है तो गाइस आपकी लाइफ में आपकी किस्मत चेंज हो सकती है, ठीक है। थोड़ा पेशेंस रखिए हर एक सिचुएशन की को सही से परखने के लिए, ठीक है। And guys eight of wands है यहाँ पे, आपको कहा जा रहा है कि आपकी लाइफ में आपकी तरफ बहुत सारी ऑफर्स आ रही हैं, कम्युनिकेशन आ रही है आपकी तरफ, ठीक है। बहुत सारे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ आपकी लाइफ में आ रही हैं। आपको पता होना चाहिए कि आपको कैसे ग्रैब करनी है एंड आप किसी गवर्नमेंट जॉब के लिए ही ट्राई कर रहे हो, ओके।
एंड यहाँ पे गाइस दिख रहा है कि मदर ऑफ कप्स, बहुत ज़्यादा इमोशनल नेचर बनता जा रहा है आपके आने वाले टाइम में। इमोशनल नेचर हो सकता है आपका, या कोई लेडी हो सकती है जो आपकी हेल्प कर सकती है आपकी लाइफ में, ओके। मदरली केयरिंग नेचर उनका होगा, ठीक है, या आपकी मम्मा ही हो सकती हैं वो, बहुत ज़्यादा इमोशनल पर्सन है वो, ठीक है। एंड ये भी दिख रहा है कि डॉटर ऑफ सोर्ड्स, कुछ चीज़ के ऊपर रिसर्च कर, कर भी रहे हो, ठीक है, रिसर्च भी कर रहे हो आप लोग, या गाइस कोई रिसर्च करने के बारे में जान रहे हो, ठीक है, ये आपको कहा जा रहा है। या कोई स्टडी वगैरह में अभी आप पेज की सिचुएशन में हो, आपको नाइट में जाना है, देन आपको किंग में जाना है, ये भी हो सकता है। या आपको गाइस कोई लाइक आपको कोई मतलब चेक कर रहा है, ठीक है, लाइक स्टॉक करता हुआ दिख रहा है यहाँ पे, ये भी दिख रहा है। यहाँ पे मैरिज दिख रही है गाइस आपकी, मुझे ये भी दिख रहा है। व्हील ऑफ फॉर्चून, आपकी किस्मत के दरवाजे ओपन होने वाले हैं, ठीक है। आपकी किस्मत आपको वहाँ ले जाएगी जहाँ आपको जाना है, जहाँ से आप स्टक थे वहाँ से आप निकलोगे, मूव ऑन करोगे, ठीक है। अगर आप एक ही जगह पे रह रहे थे कंफर्टेबल सिचुएशन में अपनी, वहाँ से आप आगे बढ़ोगे सिचुएशन को ख़त्म करके, ठीक है। सो गाइज और देख लेते हैं आपके लिए क्या है। टॉरस साइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, Leo, Cancer, Aquarius, Capricorn, Sagittarius, okay. So ये साइंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। स्कॉर्पियो, ओके। एक्सपेंशन आती हुई दिख रही है गाइस आपकी लाइफ में, ठीक है, एक्सपैंड होता हुआ दिख रहा है आपकी लाइफ में सब कुछ। अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो बहुत सारे क्लाइंट्स आ सकते हैं। अगर आप बिजनेस नहीं कर रहे हो, जॉब में हो, तो वहाँ पे आपको प्रमोशन दिख रही है, ठीक है, मिलते हुए। सो विक्टम, वही मैंने आपको बताया कि आपको सैड नहीं होना है, विक्टम फील नहीं करना है, गिल्टी फील नहीं करना है, ओके। सो जो भी कर रहे हो करते रहिए, अपना हार्डवर्क करते रहिए, कंटिन्यू रखिए, कोई भी चीज़ के बारे में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। फैकेड गाइज आपको डिवाइन हेल्प कर रहे हैं खुद ही, ठीक है। लाइक यहाँ पे एक पर्सन है, ओल्ड एज पर्सन, जो आपकी हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। सो आपको कहा जा रहा है कि ओल्ड एज पर्सन जो हैं आपके दादा हो सकते हैं, जिनकी जो आपकी उनकी सोल आपकी अभी हेल्प कर रही है, ठीक है। आपका हाथ पकड़कर आपको मुश्किलों से निकाला जा रहा है, आपकी हेल्प की जा रही है यूनिवर्स की तरफ से ही, ओके। सो यहाँ से देख लेते हैं कंप्लीशन, ओके। सो गाइज आपको कहा जा सो गाइज कंप्लीशन दिख रही है यहाँ पे होते हुए, ठीक है। तभी आप थोड़ा सा स्टकनेस से बाहर निकल रहे हो, ठीक है। जो कंप्लीट चीज़ें कंप्लीट होते हुए दिख रही हैं आपकी लाइफ में, ग्रोथ आते हुए दिख रही है आपकी लाइफ में, ओके। सो जो चीज़ों रुकी हुई थी वहाँ पे आपको ग्रोथ दिख सकती है, ठीक है। एंड मुझे पता नहीं क्यों अभी अप्रैल में जो है होल सॉरी विसाखी आने वाली है उसके बारे में दिख रहा है गाइस। सो ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में आपकी फसल बहुत अच्छी होने वाली है, ठीक है। ये भी दिख रहा है, ग्रोथ होते हुए दिख रही है, बट अभी बारिश पड़ रही है, पता नहीं क्यों, ठीक है। बट मुझे पता है कि लोग सैड हैं, ठीक है, जो फार्मर्स हैं, किसान हैं हमारे, ठीक है, पंजाब में। इंस्टिंक्ट गाइस, अपनी इंट्यूशन का सहारा लेने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। आप प्रोटेक्टेड हो गाइस आप लोग, ठीक है। आपको कहा जा रहा है अपने इंस्टिंक्ट से पूछिए एंड आपके साथ एंजल्स आपको हेल्प कर रही हैं हर एक सिचुएशन से निकालने के लिए। ग्रीन तारा माँ आपको प्रोटेक्ट करके रखी हुई है, ठीक है, आपकी लाइफ में ग्रोथ लेकर आ रही हैं। आपको विक्टिम बनने से रोका जा रहा है, ठीक है, विक्टिम बनने से आपको पीछे किया जा रहा है, खींचा जा रहा है एंड विक्टिम फील नहीं करना है चाहे कोई भी सिचुएशन आ जाए आपकी लाइफ में, ओके। एक्सपेंशन दिख रही है यहाँ पे, कंप्लीशन दिख रही है बहुत सारी चीज़ों की, बहुत साइकिल्स कंप्लीट हो सकते हैं आपके। एंड फकेड यहाँ पे हेल्पिंग हैंड भी दिख रहा है, ठीक है। विजडम गाइस, विजडम आपकी लाइफ में आ रही है, ठीक है। मदर अर्थ गाया आपकी हेल्प कर रही है खुद, ओके। एंड आपको कहा जा रहा है अगर आप ग्राउंडेड एनर्जीज में रहना सीखिए, ठीक है, धरती के साथ जुड़िए थोड़ा, ठीक है। uh, आप न्यू लाइक न्यू आप गाइस वो पेड़ वगैरह, पेड़ पौधे भी लगा सकते हो, ठीक है, ट्रीज वगैरह लगा सकते हो आप न्यू, ठीक है, या अपने घर पे ही पौधे लगा सकते हो, ठीक है, फ्लावर्स लगा सकते हो लाइक, ठीक है। सो uh, आपको कहा जा रहा है आपकी लाइफ में विजडम आ रही है। So of course mother earth Gaia के साथ भी आप अटैच हो सकते हो। सो मदर अर्थ गाया आपकी हेल्प करेंगी आपको हील होने में, आपको प्रोटेक्ट करने में, आपकी लाइफ में जहाँ पे भी आप स्ट्रक हो वहाँ से आपको निकालने में, मूव करवाने में आगे, ठीक है। स्पिरिचुअल लाइफ अगर आपकी है तो वहाँ पे आपको मूव होना ही बहुत अच्छा होता है, ठीक है। स्पिरिचुअल लाइफ में एक सिचुएशन से, स्ट्रकनेस से बाहर निकलना ही सबसे अच्छा माना जाता है, okay. Wow, sun card is here, so of course आपकी लाइफ में खुशियाँ आते हुए दिख रही हैं गाइस। आपकी लाइफ में सन आ चुका है तो ऑफ कोर्स खुशियाँ तो गाइस आपकी लाइफ में है ही, ओके। सो सन के एनर्जीज आपकी लाइफ में आना चाहती हैं गाइस, आपको विक्टिम नहीं फील करना है, आपकी लाइफ में खुशियाँ आना चाहती हैं। अगर आप ट्राई कर रहे हो फॉरेन जाने के लिए वो भी आपका हो सकता है, because यहाँ पे सन की सिचुएशन आई है एंड यहाँ पे मुझे पता नहीं क्यों लॉन्ग डिस्टेंस लॉन्ग डिस्टेंस सुनाई दे रहा है, ओके। सो लॉन्ग डिस्टेंस कुछ आपका नाता हो सकता है लॉन्ग डिस्टेंस से किसी पर्सन के साथ या कुछ, ठीक है। Second chakra archangel Uriel guys, archangel Uriel आपकी हेल्प कर रहे हैं आपके इमोशंस को कंट्रोल करने में, आपकी हेल्प कर रहे हैं आपकी सेकेंड चक्रा, आपका जो सेक्रल चक्रा है गाइस उसको कंट्रोल करने में, ठीक है। आपकी सेक्सुअलिटी, आपके इमोशंस, उनको कंट्रोल करने के लिए आपकी हेल्प की जा रही है यूनिवर्स की तरफ से।
वाओ, थर्ड चक्रा भी आ चुका है गाइज आपके लिए। आर्केंजल चैमुअल, आर्केंजल चैमुअल आपकी हेल्प कर रहे हैं गाइज आपकी will power increase करने में। आपको अगर हेल्थ इश्यूज हैं पेट के, डाइजेशन के, उसकी हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। आपके पेट की डाइजेशन वगैरह, ठीक है, गैस वगैरह को ठीक करने में आपकी हेल्प कर सकते हैं। आपके जो थ्रोट चक्रा आपका अगर नहीं, सॉरी, हार्ट चक्रा और ऑल्सो आपका क्राउन चक्रा, उसको ठीक करने में आपकी हेल्प की जा रही है इनके थ्रू, ठीक है। सो गाइस आपको कहा जा रहा है आप भी अपनी हेल्प करिए। ये नहीं कि एंजल्स, आर्क एंजल से ही हेल्प मांगनी है, आपको अपनी तरफ से भी बहुत कुछ करना पड़ेगा, ठीक है। सो थिंकिंग वुमेन आपको करना भी चाहिए। सो, आपको कहा जा रहा है आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हो किसी चीज़ के बारे में, ओवर थिंकिंग कर रहे हो, टेंशन ले रहे हो, डिप्रेस्ड हो रहे हो, ठीक है। सो, आपको ये सब चीज़ें नहीं करनी है, आपको अपनी लाइफ के ऊपर फोकस करना है। अगर आप ही नहीं रहेगा इस क्या फ़ायदा इन सब टेंशन्स का, ओके, ये सोचा करिए। सो, आपको कहा जा रहा है कि ज़्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करनी। आप या तो अपनी स्टडी के बारे में सोच रहे हो, ठीक है, स्टडी वगैरह करने का सोच रहे हो, तो वहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि अपने लिए टाइम निकालिए। आपकी लाइफ में ये खुशियाँ लेकर आ सकती हैं ये सब चीज़ें, ओके। ये ना यांग अपनी एनर्जीज को बैलेंस में लेकर आइए, ओके। बैलेंस चाहिए आपको अगर आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। एंड ओवर थिंकिंग छोड़नी पड़ेगी, ठीक है। सो इससे आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा है आपकी हेल्थ के ऊपर। सो रेस्ट एंड रिजुविनेट करने के लिए भी बोला जा रहा है आपको, रेस्ट करिए गाइज, ओके। अगर आपको लगता है कि यस आप ठीक हो, आपको रेस्ट की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सो, हर किसी बॉडी को गाइज, हर किसी की बॉडी को रेस्ट की ज़रूरत होती है, रेस्ट के बिना कुछ नहीं होता, ओके। एंड रेस्ट नहीं करोगे तो गाइज आप कैसे काम कर पाओगे अपनी लाइफ में फुली एनर्जी के साथ, because सब कुछ बंधा हुआ है, ठीक है। बिकॉज बॉडी ऐसे ही बनाई गई है, हमें रेस्ट भी करना चाहिए एंड ऑल्सो अपना काम भी करना चाहिए, जो भी हम काम करते हैं, ठीक है। सो गाइस यहाँ से देख लेते हैं और आपके लिए क्या आ रहा है, Aapka Bhagya आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। आपको रेस्ट करने के लिए बोला गया है अभी तो, ठीक है, ओके। सो आप किसी पर्सन के ट्विन फ्लेम जर्नी में हो सकते हो, इसलिए ये सब चीज़ें हो रही हैं आपकी लाइफ में या सोलमेट जर्नी में, ओके। सो ये सब चीज़ें दिख रही हैं गाइस आपके लिए, okay. Patience and planning. So guys आपको कहा जा रहा है पेशेंस रखिए, प्लानिंग करिए, ओके। अगर आप किसी चीज़ के बारे में लाइक आपको स्टडी करनी है, उसके लिए पहले आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी, ओके। पेशेंस रखना पड़ेगा, पहले फुल आप टेबल टाइम टेबल बनाओगे, ठीक है, प्लानिंग करके फुल पेशेंस रखोगे, ठीक है, उस टाइम टेबल को बनाने में भी, तभी आप अपनी स्टडी स्टार्ट कर सकते हो। ओके, सो ये सब चीज़ें दिखाई जा रही हैं। एंड गाइज यहाँ पे डस्ट भी दिख रही है मुझे। सो ऑफ कोर्स आपको कहा जा रहा है अपने, अगर आप घर को साफ नहीं रखते हो वो भी एक सिचुएशन है कि जो आपके भाग्य को अच्छा होने में रोक रही है, ठीक है। अपने घर को साफ रखा करिए। ओके, एंड यहाँ पे डस्ट दिखी है यहाँ पे। सो, आपके पास ऑप्शंस हो सकते हैं, या आपके लिए डोर्स ओपन होने वाले हैं ये भी हो सकता है, ठीक है। आपके पास ऑप्शंस आने वाली हैं ये भी हो सकता है। यहाँ पे अगेन सेक्रल चक्र आ गया है गाइज, अपने सेक्रल चक्रा के ऊपर वर्क करिए, अपने सेकंड चक्रा के ऊपर। ओके, आप यूट्यूब पे मेडिटेशन साउंड गाइज आप सर्च कर सकते हो, आपके सामने आ जाएगा, आप वहाँ से आप अपनी मेडिटेशन कर सकते हो। ओके, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। आपको first chakra, sorry passion ignited one number. So guys आपको कहा जा रहा है आपकी लाइफ में आप बहुत ज़्यादा पैशनेट होकर अपनी लाइफ में आगे बढ़ने वाले हो। आने वाले टाइम में Aapka Bhagya आपको बहुत ऊंचाइयों तक लेकर जाने वाला है। न्यू बिगनिंग्स आ रही हैं आपकी लाइफ में। ओके, सो कुछ भी चीज़ हो सकती है गाइज, आप थोड़े से कंफ्यूजन भी हो, दो ऑप्शंस हो सकते हैं आपके पास। So guys foundation and achievement, आपकी फैमिली में बहुत सारी हैप्पीनेस आते हुए दिख रही है, ठीक है। आप इमेजिन कर रहे हो हैप्पीनेस को, ओके, कि कैसे आपकी लाइफ में आए। एंड ऑल्सो ये भी दिख रहा है कि यस आप अपनी लाइफ में मैरिज तक जाना चाहते हो, आपका भाग्य मैरिज भी लेकर आता हुआ दिख रहा है। सो ऑफ कोर्स मैरिज आपकी लाइफ में आ सकती है गाइज। ओके ओके, दो कार्ड्स आ चुके हैं। ट्रांसफॉर्मेशन, चेंज आता हुआ दिख रहा है आपकी लाइफ में गाइज, बहुत बड़े बड़े चेंजेस आपकी लाइफ में होते हुए दिख रहे हैं। एंड आपको हार्ट एक एंड लॉस फील हुआ है अभी, तो ऑफ कोर्स अगर आपका दिल दुखाया है किसी ने तो गाइज आपके साथ जस्टिस किया जाएगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ऊपर वाला बैठा है ना, जिस जिन्होंने हमें भेजा है, उन अगर उनको टेंशन नहीं है हमारी तो हमें किसकी होगी, ठीक है, टेंशन। सो हमें अपनी टेंशन नहीं लेनी चाहिए, ऊपर वाला जो करेगा सही करेगा, ठीक है। And guys I don't know why but मुझे, मैंने आईज क्लोज कर रखी हैं एंड मुझे हार्ट्स दिख रहे हैं, हार्ट लाइक दिल, ठीक है। सो लाइक हवा में उड़ते हैं ना जो बैलून्स हार्ट वाले होते हैं, सो वो दिख रहे हैं रेड कलर के। ओके, सो कोई पर्सन आपका प्रपोजल देने वाला है, प्रपोज करने वाला है, यहाँ गाइज आपकी मैरिज होने वाली है, ये भी दिख रही है मुझे यहाँ पे। ओ my God, spiritual union guys, आपकी पर्सन डिवाइन काउंटर पार्ट के साथ, आपके सोलमेट के साथ आपकी शादी होते हुए दिख रही है। टू ऑफ कप्स का कार्ड है ये, इक्वल गिव एंड टेक करोगे गाइज। ओके, एंड आपके पर्सन आपको हर एक सिचुएशन में सपोर्ट करते हुए दिख रहे हैं, ठीक है।
आपको हर एक सिचुएशन से बाहर निकालने के लिए आपकी हेल्प करेंगे आपके पर्सन। एंड गाइस आप सोच लीजिए कि आपकी लाइफ में चेंज आ रहा है, आपको हार्ट एक फील नहीं करना है, आपकी लाइफ में पैशन आता हुआ दिख रहा है, ठीक है। जो भी ऑप्शंस हैं उसमें सही से आपको चूज़ करना है, ओके। एंड ऑल्सो गाइस आपकी लाइफ में जो अगर आपके अंदर इमोशंस कंट्रोल नहीं है तो ऑफ कोर्स इमोशंस को कंट्रोल करना सीखिए। अपने सेक्सुअल एबिलिटीज़ अगर आपके अंदर हैं तो ऑफ कोर्स उसको अपनी काम के ऊपर लगाइए, ठीक है। उससे आपके अंदर ही लाइक आपको कहा जा रहा है कि ट्रांसफॉर्मेशन आ रही है आपकी लाइफ में, चेंज आता हुआ दिख रहा है, ठीक है। एंड फाउंडेशन अचीवमेंट है आपकी लाइफ में, फाउंडेशन क्रिएट होते हुए दिख रही है आप दोनों की, ठीक है। सो आप किसी की पर, किसी भी पर्सन के साथ आप हो तो ऑफ कोर्स आप दोनों की लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ आने वाली है गाइस। सो गाइस अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल आइकन को दबा लेना गाइस। एंड अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव गाइस, राधे राधे, बाय, अल्हम्दुलिल्लाह।